देखिए देखिए छात्रों, ये रहा आपका क्लास ट्वेल्थ विषय इतिहास का 7 अक्टूबर को होने वाला रियल क्वेश्चन पेपर। पूरा का पूरा रियल क्वेश्चन पेपर इस वीडियो में हम लेकर के आ चुके हैं। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरा का पूरा रियल क्वेश्चन पेपर आपका इस वीडियो में आ चुका है, जो 7 अक्टूबर को आपका स्कूलों में कंडक्ट करवाया जाएगा त्रैमासिक परीक्षा के रूप में। ये एमपी बोर्ड का क्वेश्चन पेपर है, तो आपको किसी भी प्रकार का डाउट्स नहीं करना है। पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर हम वीडियो में इस वीडियो में लेकर आ चुके हैं, साथ ही इसका सॉल्यूशन भी हमने आपको इस वीडियो में दिया है। तो देखिए ये रहा आपका त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 क्लास ट्वेल्थ विषय इतिहास का क्वेश्चन पेपर। आप लोगों की डिमांड पर ये क्वेश्चन पेपर हमने लेकर आया है। तो देखिए कुछ इस तरीके से समय आपका रहने वाला है 3 घंटे और इस, इसका जो पूर्णांक रहने वाला है 80 अंक। 80 अंक का ये क्वेश्चन पेपर आएगा, 7 अक्टूबर को होने वाला ये क्वेश्चन पेपर है। साथ ही यदि आप टॉपर बनना चाहते हैं क्लास में या फिर स्कूल में या फिर ज़िले में, तो इस वीडियो को देखिए लास्ट तक। जिला वाइज क्वेश्चन पेपर आपके बनने वाले हैं। ये पूरा क्वेश्चन पेपर आपका रियल क्वेश्चन पेपर है। तो देखिए कुछ इस तरीके से निर्देश आपको फर्स्ट ऑफ ऑल दिए हैं, तो निर्देश आपको इस तरीके से पढ़ लेने हैं। यहाँ पर आपको निर्देश आप ये पढ़ सकते हैं। देन हम आगे बढ़ेंगे, सीधे क्वेश्चन पेपर की तरफ चलेंगे। और यदि आप इसका पूरा फुल पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाना है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई, जहां आपको क्लास ट्वेल्थ आर्ट से रिलेटेड सभी क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। देखिए कुछ इस तरीके से आपका पहला क्वेश्चन पेपर में पहला प्रश्न आता है, सही विकल्प चुनिए। तो सही विकल्प में आपका पहला क्वेश्चन आता है, सबसे प्राचीन अभिलेख किस शासक से प्राप्त हुए हैं? सबसे प्राचीन अभिलेख किस शासक से प्राप्त हुए हैं? बिंबिसार, अजातशत्रु, अशोक या फिर कनिष्क। तो छात्रों इसका आंसर आपको लगाना है अशोक। अशोक इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर एक नंबर पक्के हो चुके हैं, पूरे पूरे नंबर आपको मिलने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए, बस दिल थाम कर, और सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। दूसरा, सुरसेन महाजनपद की राजधानी कौन सी थी? मथुरा, वाराणसी, अहिच्छत्र या फिर इंद्रप्रस्थ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छात्रों आपको मथुरा। मथुरा पे आपको टिक करके आना है। इसके बाद देखिए अगला, संस्कृत भाषा का आदि काव्य किस ग्रंथ को कहा जाता है? रामायण, महाभारत, एलियस या फिर रामचरितमानस। तो छात्रों इसका आंसर हो जाएगा रामायण। इसके बाद अगला है, महावीर स्वामी जैन धर्म किस कौन से तीर्थंकर माने जाते हैं? पहले, दूसरे, तेईसवें, चौबीसवें। आंसर आएगा चौबीसवें। चौबीस में आपको उस पर टिक कर देना है। इसके बाद पांचवा है आपका क्वेश्चन कि अलवारो संतों का आराध्य देव कौन था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा विष्णु। विष्णु में आपको आपको टिक लगा देना है, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। इस तरीके से 5 नंबर आपको विकल्प के यहाँ पर पक्के हो चुके हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए, पूरा पूरा आपको मिल जाएगा आंसर इसका। इसके बाद देखिए, आज़ाद भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? शेरशाह, बाबर, हुमायूं फिर जहांगीर। इसका आंसर आएगा बाबर। बाबर ने जो है नींव रखी थी मुगल साम्राज्य की और वही उनके संस्थापक थे।
इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें आपका पहला क्वेश्चन है अभिलेखों के अध्ययन को खालिस्तानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है आपको बताना है। तो इसमें आंसर आएगा आपका एबीकेफी, एबीग्रेफी, एपिग्राफी जो है कहा जाता है। इसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न है आपका कि चंद्रगुप्त मौर्य का सिंहासन आरोहण वर्ष खालिस्तान में हुआ था, कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका 321 ईस्वी पूर्व, ईसा पूर्व। इसके बाद देखिए कुरु राज्य की राजधानी खालिस्तान में स्थित थी, तो इसका आंसर आएगा आपका हस्तिनापुर। इसके बाद देखिए शुंग और कण्व वंश के राजा खालिस्तान जाति से संबंधित थे, तो इसमें छात्रों आपको मिलाना है राम ब्राह्मण लिख देना है। इसके बाद देखिए महात्मा बुद्ध की माता का नाम खालिस्तान था, क्या था? तो इसमें आ जाएगा महामाया, महामाया इसमें आपको टिक करना है। प्रारंभिक भक्ति आंदोलन का उदय खालिस्तान में हुआ था, कब हुआ था, तो कहाँ हुआ था? तो खालिस्तान में हुआ था, तमिलनाडु हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद देखिए वीर शैव संप्रदाय के प्रवर्तक खालिस्तान थे, तो छात्रों इसमें आपका आंसर आएगा बासवन्ना। ये आपको टिक कर देना है, यहाँ पर आपके पक्के हो चुके हैं बीस दस नंबर, दस नंबर आपके पक्के हो चुके हैं, पूरे पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिए। इसका पीडीएफ आपको देखिए हमारे टेलीग्राम चैनल पर दिया जाएगा, तो आपको टेलीग्राम चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर लेना है। इसके बाद देखिए एक वाक्य में उत्तर दीजिए। पहला, मुद्राओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसमें आएगा मुद्रा शास्त्र, मुद्रा शास्त्र कहा जाता है। सेकेंड है चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री का नाम क्या था? तो आंसर आएगा चाणक्य, चाणक्य आपको लिखना है। थर्ड है महाभारत किस भाषा का ग्रंथ है? तो उत्तर आएगा संस्कृत। इसके बाद फोर्थ है महात्मा बुद्ध को सच्चे ज्ञान की प्राप्ति की घटना क्यों कहा गया? तो उत्तर आ जाएगा संबोधि। पांचवा है कबीर के गुरु कौन थे? तो आंसर लिखना है संत रामानंद। इसके बाद आएगा आपका तो आइन ए मकबरी का रचनाकार कौन था? अबुल फजल, अबुल फजल इसका उत्तर होगा। इंडिका नामक पुस्तक की रचना किसने की? तो आंसर लिखना है छात्रों आपको मेगस्थनीज। इसके बाद देखिए आपका आगे आएगा सही जोड़ी बनाइए। सही जोड़ी मैच the column आपको हो जाएगा, जिसमें आपको ए और बी दो आपको यहाँ पर कॉलम दिखेंगे और इसमें आपको देखिए कुछ इस तरीके से पूछा जाएगा। तो देखिए ये आपका कुछ इस तरीके से हो जाएगा। तो देखिए पांडव का श्रेष्ठ भ्राता युधिष्ठिर हो जाएगा, ये आपके सही सही हमने मिला के आपको दिए, ये आपके आगे पीछे आएंगे। गीता का ज्ञान आ जाएगा श्री कृष्ण, पंचव्रत महाव्रत जैन धर्म, चार आर्य सत्य हो जाएगा बौद्ध धर्म, अंग्रेजों की पहले व्यापारिक कोठी सूरत में बनाई गई, ताजमहल होटल आपका बम्बई में होगा। तो इस तरीके से आपका पूरा ये राइट आपका सही जोड़ी हो जाएगा। इसको पूरा रट के जाना है, टॉपर आप ही बन के निकलने वाले हो। इसके बाद देखिए सत्य असत्य है आपका कि पहला, भारत में आने वाला प्रथम यूरोपीय व्यापारी डच थे, तो इसमें आपको असत्य कर देना है। बंगाल का विभाजन 1919 में हुआ था, तो ये भी असत्य हो जाएगा। इसके बाद स्वतंत्र भारत को पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, तो उत्तर आएगा सत्य। ब्रह्मलिपि बाएं से दाएं ओर लिखी जाती है, तो ये हो जाएगा सत्य। इसके बाद पहाड़ियाँ लोगों की मुख्य की खेती मुख्यतः हल पर आश्रित थी, तो हो जाएगा असत्य। महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना दिल्ली में की, ये हो जाएगा असत्य। इसके बाद देखिए आपका छठवां प्रश्न है। छठवां प्रश्न आपको देखिए अथवे भी इसमें पूछे जाएंगे, अथवा वाले क्वेश्चन चाहिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए या फिर आप, आप कमेंट कर सकते हैं, आपको लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर विथ अथवे के साथ आपको पूरा पूरे प्रोवाइड किए जाएंगे। छठवां ब्रह्मलिपि के महत्व पर प्रकाश डालिए, इसका आंसर आपको बताना है। सातवां आपको अशोक धम्म के प्रमुख विशेषताएं लिखिए, आपको बताना है। इसके बाद देखिए स्मृति ग्रंथों में वर्णित विभिन्न प्रकार के विवाहों का वर्णन आपको कीजिए बोला गया है। इसके बाद देखिए आपका नौवां प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध से संबंधित कोई चार स्थानों का उल्लेख आपको करना है। इसके बाद नौवां पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, रट कर जाइए, पूरा क्वेश्चन पेपर आपका ही आने वाला है। सूफी मत के विकास पर एक टिप्पणी आपको लिखना है। इसके बाद देखिए ग्यारहवां है, मुगल काल में अपनाए जाने वाले सिंचाई के कृत्रिम साधन क्या-क्या थे आपको बताना है। इसके बाद देखिए बारहवां क्वेश्चन है आपका कि मुगल काल में ग्राम पंचायत के मुखिया का चुनाव और उसके कार्यों की विवेचना आपको करनी है। इसके बाद आपका देखिए तेरहवां, सूफी मत क्या था, इसके चिश्ती संप्रदाय का वर्णन कीजिए। साथ ही आपका चौदहवां नंबर का क्वेश्चन आएगा, सांची स्तूप की खोज और उसके संरक्षण पर प्रकाश से डालिए। इस तरीके से। और पंद्रहवां क्वेश्चन आपका आएगा कि स्पष्ट कीजिए कि विशिष्ट परिवारों की पितृवंशिकता क्यों महत्वपूर्ण रही होगी। इस तरीके से इस वीडियो में हमने पूरा का पूरा रियल क्वेश्चन पेपर देखा है। और यदि आपको इसके आगे के आंसर चाहिए या क्वेश्चन चाहिए, साथ ही आपको इसके अथवे वाले भी क्वेश्चन चाहिए, तो आपको वीडियो के नीचे कमेंट करना है और इस वीडियो में वन के लाइक कंप्लीट करवाना है। आपको लॉन्ग क्वेश्चन के विथ अथवा और, अ, आंसर सहित आपको पूरे क्वेश्चंस प्रोवाइड कर दिए जाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो जल्दी से जल्दी वन के लाइक कंप्लीट करवाइए और इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए पीडीएफ के लिए। तो छात्रों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ। जब तक टेक केयर, जय हिंद, बाय।